अगर डेली डेली वही रोटी पराठा खा के ब्रेकफास्ट में बोर हो गए हो एंड साथ में आपको हेल्दी और टेस्टी दोनों खाना है तो आप ये वाला ब्रेकफास्ट ट्राई कर सकती हो। बहुत ज़्यादा सिंपल है इसे बनाना। एंड इसका टेस्ट बहुत अमेजिंग है। बच्चों को तो लंच में आप आराम से दे सकते हो। तो सबसे पहले हम कुछ प्रिपरेशन कर लेंगे। अगर आपको मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट बनाना है तो आपको इतना काम रात में ही करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर चावल और दाल को फूलने के लिए रखेंगे। तो मैंने यहाँ पर बॉल में ऐड किया है हाफ़ कप इतना उड़द दाल, जैसे इडली या फिर डोसा बनता है वही वाला दाल है। और हाफ़ कप ऐड कर रही हूँ चना दाल और हाफ़ कप लेंगे यहाँ पर मूंग दाल। और हाफ़ कप ऐड करेंगे यहाँ पर चावल। आप नॉर्मल डेली यूज़ वाला चावल इस्तेमाल कर सकते हो। एंड अगर आपके पास कोई दाल नहीं है तो आप दूसरी दाल की क्वांटिटी डबल कर सकते हो। या फिर आप तीनों में से किसी एक दाल और चावल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो बस चार से पाँच बार अच्छे से पानी से वॉश कर देंगे। Then extra थोड़ा पानी ऐड करेंगे एंड फूलने के लिए रखेंगे ओवरनाइट या फिर आप चार से पाँच घंटे के लिए इसे फुला सकते हो। और साथ में मैंने एक दूसरा बॉल लिया है, इसमें ऐड कर रही हूँ दो तीखी वाली लाल मिर्च। डंठल तोड़कर और पाँच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करी हूँ डंठल तोड़कर तो इससे चटनी की क्वांटिटी बढ़ेगी एंड साथ में बहुत अच्छा सा कलर आएगा, तीखा इससे नहीं होता है। तो बस इसे भी हम चार से पाँच घंटे के लिए सोक करेंगे मतलब चावल और दाल के साथ ही सोक करने के लिए रख देंगे। एंड यहाँ पर हम जमाएँगे बिल्कुल परफेक्ट एक दही, एकदम थिक सी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गुनगुना हाफ़ के जी इतना दूध लिया है और इसमें ऐड कर रही हूँ दो से तीन चम्मच इतना मिल्क पाउडर। तो आप यहाँ पर पाँच वाला दो पैकेट ऐड कर सकती हो, बस अच्छे से एकदम मिक्स कर लेंगे। एंड उसके बाद ऐड कर देंगे जामुन। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच जामुन लिया है। देख सकते हो कितनी ज़्यादा थिक है। तो बस ऐसे ही दही हम जमाने वाले हैं। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, मतलब पूरा दूध में मिक्स हो जाना चाहिए। तो इसे भी हम ओवरनाइट के लिए रखेंगे, बिल्कुल परफेक्ट दही जमकर तैयार हो जाएगी। तो ये कुछ प्रिपरेशन है जो कि आप नाइट में कर लेना, अगर आपको मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट बनाना है तो। एंड अब मैं आपको मॉर्निंग में दिखा रही हूँ, देख सकते हो कितना अच्छा एकदम थिक दही जमकर तैयार हुआ है। तो इसमें से हम हाफ़ कप दही यूज़ करने वाले हैं ब्रेकफास्ट के लिए एंड बाकी दही को आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। तो यहाँ पर जो दही है ओवरनाइट के बाद थोड़ा खट्टा हो गया है, बट अगर आपकी दही खट्टी नहीं हुई है तो आप यहाँ पर आधा नींबू का रस इस्तेमाल कर सकते हो, उससे परफेक्ट खटास भी आ जाएगा ढोकले में और थोड़ा स्पंजी भी बनेगा। एंड यहाँ पर जो लाल मिर्च है वो भी काफ़ी अच्छे से सोख हो गया है। तो फिलहाल इसे मैं साइड में रख रही हूँ क्योंकि इसकी हम आगे चटनी बनाने वाले हैं। और साथ में चावल और दाल भी बिल्कुल परफेक्ट सोख हो चुका है। देख सकते हैं क्वांटिटी पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। तो अब चलिए चावल और दाल को हम पीस कर बैटर बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है चार और इसमें ऐड कर रही हूँ चावल और दाल। तो पानी का इस्तेमाल अभी नहीं करना है। एंड उसके बाद ऐड कर देंगे अदरक। तो आधा इंच अदरक को मैंने छोटा छोटा कट करके ऐड किया है क्योंकि पिसता नहीं इसलिए मैंने छोटा कर दिया है। और दो हरे मिर्च ऐड कर रही हूँ, तीखा अपने अनुसार रख सकते हो आप। और जो दही है आधा कप, उसमें से थोड़ा थोड़ा दही ऐड करके हम पीसेंगे। तो बस यहाँ पर देख सकते हो बैटर काफ़ी अच्छा तैयार हो गया है। तो अदरक लहसुन अच्छे से नहीं पिसा है तो मैं इसे सेकंड बैच में पीस लूँगी।
एंड बस यहाँ पर हमारा सारा बैच पिस कर तैयार हो चुका है। तो अभी देख सकते हो बैटर काफ़ी ज़्यादा थिक है तो अब मैं यहाँ पर आधा कप इतना पानी ऐड कर रही हूँ। पहले बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं हुआ है एंड अब हमारा बैटर की कंसिस्टेंसी जो है बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब मैं इसमें ऐड करी थोड़ी सी और चीज़ें, जैसे कि एक चौथाई चम्मच हल्दी। तो यहाँ पर मैं इनो का इस्तेमाल करने वाली हूँ, इसलिए हल्दी को ऐड कर दिया है। बट अगर आप सोडा का इस्तेमाल करोगी तो एक से दो पिंच ही हल्दी ऐड करना, या फिर येलो फ़ूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकती हूँ सोडे के साथ में। और दो से तीन पिंच इतना हींग ऐड करेंगे, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा ढोकला में। और साथ में ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक तो आधा चम्मच यहाँ पर मैंने ऐड किया है। और दो टेबल स्पून ऐड कर देंगे रिफाइन ऑयल। इससे जो हमारा ढोकला है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट तैयार होगा एंड गले में जो चिपकती है खाते टाइम वो वाली शिकायत बिल्कुल नहीं होगी। तो बस सभी चीज़ों को मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे एंड फिलहाल एक मिनट के लिए मैं इसे रख रही हूँ साइड में। तब तक हम यहाँ पर केक टिन को ग्रीस कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर टीन का इस्तेमाल किया, आप कोई भी दूसरा बर्तन ले सकते हो जिसमें आप ढोकले को आराम से स्टीम कर सको। तो बस ट्राई करना कि थोड़ा हाइट ज़्यादा हो ताकि जो ढोकला अच्छे से राइज हो पाए। और साथ में ही पानी को गर्म होने के लिए चढ़ा देंगे स्टीम के लिए, क्योंकि बाद में टाइम नहीं मिलने वाला है। तो चलिए यहाँ पर जो बैटर है इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक पैकेट इतना ग्रीन इनो। एंड आप चाहो तो यहाँ पर ब्लू वाला इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हो और थोड़ा सा पानी ऐड करके मिक्स कर देंगे। एंड अगर आप सोडा का इस्तेमाल कर रहे हो तो एक टीस्पून ऐड कर सकते हो। एंड बस अच्छे से मिक्स करेंगे, जल्दी से मिक्स करेंगे और ट्रांसफ़र कर देंगे ग्रीस किया हुआ टीन में। एंड ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ा सा लाल मिर्च, चाहो तो काली मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकती हो। एंड अब हम इसे स्टीम कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर पानी में रखा है एक कटोरी पानी भर की, चाहो तो आप स्टैंड का इस्तेमाल कर सकती हो। एंड यहाँ पर प्लेस कर देंगे टीन को। एंड मीडियम फ्लेम पर सात से आठ मिनट के लिए हम इसे स्टीम करेंगे। एंड तब तक चलिए हम चटनी बना लेती हैं। तो बस जो हमारा सूख किया हुआ मिर्च है उसे ट्रांसफ़र कर देंगे छोटा वाला ग्राइंडर जार में। एंड उसके बाद ऐड कर देंगे यहाँ पर गार्लिक। तो मैंने यहाँ पर आठ से दस क्लोव के आसपास लिया है और ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच नमक लिया है और आधा छोटा चम्मच ऐड कर देंगे चीनी। बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा एंड तीखी खट्टी मीठी तैयार होगी। और साथ में ऐड कर देंगे दही। तो मैंने यहाँ पर तीन से चार बड़ा चम्मच ऐड किया है। एंड सभी चीज़ों को पीस कर तैयार कर लेंगे बिल्कुल इस तरीके का। एंड अब चलिए हम बिल्कुल परफेक्ट चटनी बना लेते हैं। तो पैन में ऐड किया मैंने यहाँ पर तेल एक चम्मच के आसपास। एंड जब तेल गर्म हो जाए तो ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच इतना राई। एंड जब राई चटक जाए तो उसके बाद ऐड कर देंगे पिसा हुआ दही और मिर्च। एंड हम तेल रिलीज़ होने तक स्टार्टिंग में यहाँ पर हम भून लेंगे। तो दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा, बहुत जल्दी चटनी फटाफट बनकर तैयार हो जाती है। एंड जब अच्छे से तेल रिलीज़ हो जाए तो यहाँ पर ऐड कर देंगे पानी। तो मैंने यहाँ पर आधा कप पानी ऐड किया है एंड वापस से इसे हम पका लेंगे। तो मैंने यहाँ पर चटनी को थोड़ा थिक रखा है, बट आप चाहो तो यहाँ पर पतला चटनी भी बना सकती हूँ, मतलब पानी ऐड करने के बाद ज़्यादा मत पकाना। एंड लास्ट में मैं यहाँ पर थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर रही हूँ। बस हमारा फटाफट बनने वाला चटनी बिल्कुल तैयार है। एंड अगर आपके पास सूखी वाली लाल मिर्च नहीं है तो आप यहाँ पर दो छोटा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च और दो बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हो। एंड बस चटनी तैयार हो जाएगी। तो बस चटनी तैयार है एंड ढोकला भी हमारा बिल्कुल तैयार है। आठ मिनट का टाइम हुआ, देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट ये स्टीम हो चुका है। तो अब चलिए हम इसे कट कर लेते हैं। तो पहले मैं ढोकले के ऊपर थोड़ा सा तेल ग्रीस कर रही हूँ ताकि ये ड्राई ना पड़े।
एंड उसके बाद हम पीसेस में कट कर लेंगे। काफ़ी ज़्यादा स्मूथली कट जाएगा, देख सकते हो। एंड इसका टेस्ट रियली में बहुत ज़्यादा अमेजिंग है तो ट्राई करना तो बनता है। एंड ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, लुक भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाएगा। एंड अब चलिए देर किस बात की हम जल्दी से चटनी के साथ में सर्व करते हैं। तो ये लंच के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, आप बच्चों को आराम से दे सकते हो एंड ब्रेकफास्ट में आप इसे एंजॉय करो, मज़ा आ जाएगा। तो चलिए मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ, देख सकते हो कितना ज़्यादा सॉफ्ट तैयार हुआ, बिल्कुल भी गला में नहीं चिपकेगा, एकदम जाते मुँह में घुल जाएगा। तो आप एक बार इस तरीके से ट्राई करो, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है।